परमेश्वर के नाम की स्तुति हो। आम, आप सबों से एक एक वचन जो आ, मैं भी इसके बारे में सोच रहा था आपसे बांटना चाहूँगा। जब परेशानियों का हम सामना करते हैं, जब कठिनाई हमारे जीवन में आती है, हम उनका सामना कैसे करते हैं? विश्वास के साथ, विश्वास में स्थिर रहकर, या आ, क्या हम विश्वास से गिर जाते हैं? एक वचन आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। दो राजाओं की आ, पुस्तक, उसके दूसरे अध्याय ग्यारह से चौदह तक के वचन हैं ये, Eliyah और Elisha के बारे में। ठीक है, तो वे चलते चलते बातें कर रहे थे कि अचानक एक अग्निमय रथ और अग्निमय घोड़ों ने उनको अलग अलग किया और Eliyah बवंडर में होकर स्वर्ग पर चढ़ चढ़ गया और उसे Elisha दे, Elisha देखता और पुकारता रहा, हाय मेरे पिता। ठीक है, उसके बाद कलाम में लिखा है कि उसके बाद उसने क्या नाम है, Eliyah ने, Elisha ने Elisha ने जब उस, वह उसको फिर देख ना पाया, तब उसने अपने वस्त्र पकड़े और फाड़ कर दो भाग कर दिए। फिर उसने Eliyah की चादर उठाई जो उस पर से गिरी थी और वो लौट गया लौट गया और यरदन के तीर पर खड़ा हुआ। और उसने Eliyah की वह चादर चादर जो उस पर से गिरी थी पकड़कर जल पर मारी और कहा, Eliyah का परमेश्वर यहोवा कहाँ है? इनमें कुछ चीज़ें हैं जो आम, मेरे ध्यान में आए। Eliyah के दिल पे क्या गुजरी जब, सॉरी, Elisha के दिल पे क्या गुजरी जब Eliyah को परमेश्वर ने उठा लिया। तो मैं सोच रहा था Eliyah ने उसके दिल पे क्या गुजरी होगी, वो क्या सोच रहा होगा कि मैं Eliyah के साथ, Elisha सोच रहा होगा कि मैं Eliyah के साथ जब परमेश्वर ने मुझे बुलाया, मैं आया, मैं चलने लगा, मैंने सब काम ठीक किया, लेकिन जब जाने की बारी आई तो Eliyah को उठा लिया गया और Elisha रह गया। तो Elisha के दिल पे क्या गुजरी होगी? तो यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई है बड़ी, अगर आप ध्यान दें तो लिखा हुआ है कि Elisha देखता और पुकारता रह गया। और अगर आप इसको अंग्रेजी में पढ़ेंगे तो वो चिल्लाने लगा, रोने लगा, वो कहने लगा, हे हाय मेरे पिता, पुकारने लगा, रोने लगा। जब हम परेशानियों में एकदम से फंस जाते हैं, हैं हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा होगा, एकदम से हो जाता है हमारे साथ, तो रोना बिलखना है। आ, उसने अपने कपड़े फाड़ के पकड़ कर फाड़ दिए, मतलब दुख दुख से मतलब जो है बंदा परेशान हो गया।
ठीक है, यहाँ पे परमेश्वर के कलाम में जब हम देखते हैं वो कपड़े तब फाड़ते जब मतलब बहुत ज़्यादा दुख मतलब उनसे असहनीय हो जाता है, वो जो सह नहीं पाते दुख को। और एक बात और जो मेरे ध्यान में आई, वही और वो यरदान के तीर पर खड़ा हुआ। तो उसने जो चद्दर जो गिरी थी Eliyah से, एलीशा ने उठाई, चलने लगा और वो योर्दान की तरफ चला। और अगर आकर वो सीधा चद्दर उसने क्या नाम है नदी पर मारी और अगर नदी है, नदी दोनों तरफ फट गई और वो अगर निकल जाता तो बात अलग थी, लेकिन वो आकर यरदान के तीर पर खड़ा हो गया। ये लिखा हुआ है यरदान के तीर पर खड़ा हुआ, तेरहवें पद पे लिखा हुआ है। कभी कभार हम बस स्तब्ध रह जाते हैं, हमें नहीं पता आगे क्या करना है। और उसके बाद लिखा हुआ है चौदहवें वचन में लिखा हुआ है, Eliyah ka parmeshwar यहोवा कहाँ है? एलीशा कह रहा है, हे एलीशा तेरे को क्या हुआ, तेरा विश्वास कहाँ गया? ये परमेश्वर इज़राइल का परमेश्वर तो तेरा परमेश्वर भी है। लेकिन जब विश्वास पर उसके ये चोट पहुंचती है, हैं, ये परेशानी एकदम से उसके जीवन में आती है कि Eliya एकदम से उठा लिया गया और वो अकेला पड़ गया। वो कहता है एली, एली, Eliyah ka parmeshwar kahan hai? कई बार हमारे जीवन में भी ऐसे अवसर आते हैं जब हम हमारा विश्वास कभी कभार डगमगा जाता है, लेकिन परमेश्वर समझता है। और आप आगे देखेंगे कि जब आप आगे पढ़ते जाएंगे तो आप देखेंगे कैसे एलीशा जो है धीरे धीरे विश्वास में आगे बढ़ता गया, आगे बढ़ता गया और इस कदम बढ़ता गया कि हमने यहाँ पे अग्निमय रथ और घोड़ों के बारे में इस अध्याय में पढ़ा, लेकिन कई लोग भूल जाते हैं कि आ, दो, दो राजाओं की पुस्तक उसकी छठवीं अध्याय उसके सत्रहवें बाब में ऐसा लिखा है, तब एलीशा ने वो प्रार्थना की, यह प्रार्थना की, हे यहोवा इसकी आंखें खोल दे कि यह देख सके। तब यहोवा ने सेवक की आंखें खोल दी और जब वह देख सका तब क्या देखा कि Eliyah, एलीशा के चारों ओर का पहाड़ अग्निमय रथों से, घोड़ों से और रथों से भरा हुआ है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि Eliyah को उठाने के लिए एक रथ, ठीक है, और यहाँ पे एलीशा के चारों ओर जब आरामी आ, आ, सेना आती है घेरने के लिए, एलीशा, एलीशा को पकड़ने के लिए, तब परमेश्वर जो है एलीशा को बचाने के लिए ये अग्निमय रथ और घोड़ों को भेजता है। तो देखें आप कि एलीशा की अवस्था पहले कैसी थी, एकदम से वो थोड़ा डगमगा सा गया, लेकिन वो विश्वास में स्थिर रहा और आगे बढ़ता गया और यहाँ तक पहुंचा कि वो अब अपने लिए नहीं दुआ कर रहा, वो अपने सेवक के लिए दुआ कर रहा है कि हे परमेश्वर इसकी आंखें खोल दे ताकि ये देख सके।
कि तू क्या कर सकता है। और यहाँ पे आप देखते हैं कि Elisha के लिए क्या नाम है, लिखा हुआ है कि Elisha के चारों ओर का पहाड़ अग्निमय घोड़ों और रथों से भरा हुआ था। कहाँ एक रथ, कहाँ रथें। तो जब हमारे विश्वास पे सवाल उठता है, जब हम परेशानियों से होकर जाते हैं, जब मुसीबतें एकदम से आ जाती हैं हमारे सामने और हम सोचते हैं परमेश्वर हमने तो सब कुछ ठीक किया था, हम तो आपके वचन के हिसाब से चल रहे थे, विश्वास में चल रहे थे, हमने सब कुछ ठीक किया, कोई गलती नहीं थी, कोई पाप नहीं हुआ हमारे जीवन में, ऐसा एकदम से हमारे जीवन में परेशानी क्या है? आप मसीह में हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आपके जीवन में कभी कोई परेशानियां नहीं आएंगी। परेशानियां आएंगी, तकलीफ़ें आएंगी, विश्वास पर सवाल उठेंगे, लेकिन हमारा विश्वास जो परमेश्वर में है वो दृढ़ रहना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर जानता है कि जिस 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 आ, रास्ते से वो हमें लेके जा रहा है, जिस मार्ग से वो हमें चला रहा है, हमें सिर्फ वो मार्ग उस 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 टाइम के लिए हमें दिखाई पड़ता है। हम आगे नहीं देख रहे कि आगे क्या हो रहा है, लेकिन परमेश्वर जानता है कि इसका इसका अंत जो होगा वो बहुत शानदार होगा, बहुत बढ़िया होगा। और बढ़िया, बहुत बढ़िया और शानदार का ये मतलब नहीं है कि आपकी आपको कभी परेशानियां नहीं होगी, आपकी सारी आशाएं पूरी हो जाएंगी, दुनिया भर की धन दौलत नहीं, नहीं। परमेश्वर के मार्ग में चलकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना सबसे बड़ा, सबसे बड़ी धन्यवाद, सबसे बड़ी आशीष जो है वो यह है कि हम परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह में हैं, प्रभु यीशु मसीह में बने रहें अंत तक और स्वर्ग राज्य में प्रवेश करें। प्रभु यीशु मसीह आपको इन वचनों से आशीष दे।